अदिति और बाकी के लोग भी उस तोहफे को देखकर हैरान रह गए थे। जैसे ही उस बंदे ने अपना कमेंट पूरा किया, गौरव और प्रतीक दोनों के मुंह से एक साथ निकला, अरे वाह, क्या बात कही है। जियो मेरे भाई। कमेंट सेक्शन में जो लोग अब तक गौरव और प्रतीक की टांग खींच रहे थे, उन्होंने भी उस बंदे की तारीफ करना शुरू कर दिया। हाँ, एक बंदे को ऐसा ही होना चाहिए, हमारे नए एडमिन जैसा। भाई, यह बंदा पैसों से नहीं, अनुभवों से बात कर रहा है। आपको ढेर सारे लाइक्स सर। आप उन पैसे वाले बापों की बिगड़ी हुई औलादों से लाख गुना बेहतर हो। वैसे बॉस, आप करते क्या हो? जब एडमिन की तारीफ में इतने सारे कमेंट आने लगे तो अमन चुपचाप हो गया और थोड़ी ही देर में उसने चैट रूम भी छोड़ दिया। जैसे ही उसके जाने का नोटिफिकेशन आया, गौरव समेत सारे लोग उस पर हंसने लगे। अदिति के पास से एक आवाज आई, अदिति, ये चैट रूम का एडमिन कौन है? अगले ही पल एक लड़की अदिति के पास आकर बैठ गई और कैमरा की तरफ देखकर हाथ हिलाने लगी। वह बिना सोचे समझे अदिति के लाइव में घुस आई थी। हेलो दोस्तों, यह मेरी फ्रेंड और रूममेट दिव्या है। अब आप सब मुझसे थोड़ा सा ध्यान हटाकर इसे देखिए। वैसे मैंने इसके लाइव का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, अदिति ने दिव्या का परिचय देते हुए कहा। दिव्या भी अदिति का लाइव देख रही थी। जब उसने देखा कि उसके कमेंट सेक्शन में पांच चांद आ गए थे, जिनकी कीमत पचास हजार रुपए थी। यह देखकर दिव्या का दिमाग घूम गया। उन्हें देखकर दिव्या का मन उस अमीर बंदे से बात करने का हुआ जिसने अदिति को इतना बड़ा तोहफा दिया था। उसने अदिति से पूछा, अदिति, तुमने मेरे सवाल का जवाब अभी तक नहीं दिया। मैं पूछ रही हूँ कि यह बंदा कौन है। न केवल दिव्या बल्कि सभी लोग जानने के लिए बेताब थे कि वह कौन है जिसने एक ही बार में अदिति पर पचास हजार रुपए लुटा दिए। अदिति ने दिव्या की ओर देखा और कहा, मुझे भी नहीं पता कि यह कौन है। लगता है यह श्रीमान जी मेरी लाइफ पर पहली बार आए हैं। सर, आप अभी भी यहीं हैं या चले गए? अदिति ने पूछा और तभी दूसरी तरफ से हाँ का मैसेज कमेंट सेक्शन में आ गया। कमेंट पढ़ते ही दिव्या खुशी से पागल हो गई। उसने उसे इम्प्रेस करने के लिए कहा, सर, आपने मेरी दोस्त अदिति को पांच चांद दे दिए, यह सच में बहुत कूल है। वैसे मैं भी अपना लाइव शुरू करने का सोच रही हूँ, क्या आप मेरे भी लाइव से जुड़ेंगे? प्रॉमिस, मैं आपको अदिति से भी अच्छा रिटर्न गिफ्ट दूंगी, दिव्या ने कहा और कैमरे की ओर देखने लगी। उधर जब गौरव ने देखा कि प्रिंस भी फोन पर उस लाइव को देख रहा है तो उसने कहा, ओए प्रिंस, उसे देखना बंद कर यार। तू जानता है कि वह एक नंबर की लालची और बेशर्म लड़की है।
प्रिंस गौरव की बात को अनसुना करते हुए फोन की स्क्रीन पर नजरें गड़ाए रहा। वहीं अदिति गुस्से में दिव्या की ओर देख रही थी। दिव्या जानबूझकर अदिति का आइडिया चुराकर उसका काम खराब करना चाह रही थी। तुम अपना लाइफ शुरू करने वाली हो? अगर कर भी दिया तो क्या सोचती हो, तुम मेरे इस चांद को मुझसे छीन लोगी? अदिति ने गुस्से में कहा। दिव्या ने अदिति की बात को नजरअंदाज किया और कैमरा में देखते हुए बोली, सर, मैं आपको अपने बारे में एक दिलचस्प बात बताना चाहती हूँ। मैं अब तक सिंगल हूँ और मुझे आज तक कोई आपके जैसा नहीं मिला। अगर आपको भी कोई मेरे जैसा ना मिला हो तो हम मिल सकते हैं, एक दूसरे को जान सकते हैं। मैं आपसे मिलने के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ, दिव्या ने कहा और शर्म से उसके गाल लाल हो गए। जैसे ही उसने ये बात कही, नीचे किसी ने कमेंट किया, क्या कहा तुमने, तुम सिंगल हो? उसे पढ़ते ही दिव्या एक पल के लिए पीछे हट गई। उसने सिर्फ उस चांद वाले बंदे का ध्यान खींचने के लिए खुद को सिंगल बताया था, क्योंकि उसे सिर्फ पैसे ही दिखते थे। यह लड़की पैसे के अलावा किसी की सगी नहीं हो सकती, प्रतीक ने कहा। प्रिंस ने उसकी तरफ देखा, मगर उसकी आंखों में कोई गुस्सा नहीं था। दिव्या ने शर्माते हुए कहा, हाँ, मैं अभी तक तो सिंगल हूँ और आज तक मैंने किसी को अपना बॉयफ्रेंड बनाया भी नहीं है। नीचे एक लड़के ने लिखा, अरे दीदी, क्या बात कर रही हो, और चौंकने वाला इमोजी चिपका दिया। अदिति का चेहरा भी उस इमोजी जैसा हो गया और उसने पूछा, दिव्या, कैसी बातें कर रही हो? सबके सामने लाइव आकर झूठ बोल रही हो। पूरी क्लास जानती है कि तुम्हारा अभी अभी प्रिंस के साथ ब्रेकअप हुआ है और आजकल तुम रोहित के साथ घूमती हो। दिव्या अदिति की बातें सुनकर हैरान रह गई। अरे अदिति, तुम तो कुछ भी बोल देती हो। मैं और रोहित तो बस अच्छे दोस्त हैं और इससे ज्यादा कुछ नहीं। हम सिर्फ साथ में हैंग आउट करते हैं। और जहां तक प्रिंस की बात है तो वो तो बेचारा गरीब है। मैं बस उसकी पढ़ाई में मदद करती थी। हाँ, जब उसे भूख लगती थी तो हम साथ में गोल गप्पे खाने जाते थे। वह पैसे देने के लिए जोर देता था, लेकिन मैं उसे पैसे देने नहीं देती थी। अब तुम लोग सोच रहे हो कि मेरे और उसके बीच में कुछ चल रहा था, तो यह सब बकवास है, दिव्या ने झूठ बोलते हुए सफाई दी। अदिति को उसकी बातें सुनकर गुस्सा आ रहा था। अदिति कुछ कहने ही वाली थी कि उसने देखा कि एडमिन चैट रूम छोड़कर चला गया। उसे जाते हुए देखकर दिव्या और अदिति का चेहरा उतर गया। उधर प्रिंस ने अपना फोन बंद किया और आंखें बंद करके अर्पित के पलंग पर लेट गया। वह दीवार को घूरते हुए देख रहा था। उसके दिमाग में दिव्या की बातें गूंज रही थी और उसे यकीन नहीं हो रहा था कि जब दिव्या ये सब कह रही थी तो उसकी आंखों में जरा भी दर्द नहीं था। यह सब सोचते सोचते प्रिंस अर्पित के बिस्तर पर ही सो गया। अगले दिन जब उसके दोस्त क्लास के बाद वापस अपने कमरे पर जा रहे थे तो वे प्रिंस को भी अपने साथ ले आए।
रास्ते में प्रिंस अपना बैंक बैलेंस देख रहा था। कल जो पचास हजार रुपए उसने खर्च किए थे, उसे लग रहा था कि उसने समंदर में से बस एक बूंद ही निकाली है। मेरी वार्डन से बात हो गई है, उन्होंने कहा है कि तुम जब चाहो तब फिर से शिफ्ट हो सकते हो, इसलिए हम आज ही तुम्हारा कमरा खाली करके सारा सामान यहाँ ले आएंगे, प्रतीक बोला। यार, तुम लोग सच में मेरी जान हो, प्रिंस ने कहा और प्रतीक और गौरव को गले लगा लिया। अबे, शाम को असली वाली पार्टी देनी पड़ेगी, गौरव ने झूमते हुए कहा और बॉटल का इशारा कर दिया। तभी अर्पित वहां आ गया। सबने उसकी उतरी हुई शक्ल देखी, वो बहुत उदास नजर आ रहा था। क्या हुआ भाई? प्रिंस ने पूछा। अर्पित ने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया और कुर्सी पर आकर बैठ गया। बताना भाई, क्या हुआ? स्पोर्ट्स अथॉरिटी ने फिर से कोई गेम कर दिया क्या? गौरव ने पूछा और प्रिंस की ओर देखने लगा। अर्पित कुछ बोल नहीं पा रहा था, बस अपना चेहरा लटका कर बैठा हुआ था। थोड़ी देर बाद उसने कहा, कुहू, कुहू को कुछ हो गया है, और कहते ही उसने अपनी गर्दन नीचे झुका ली। पर हुआ क्या है भाई, वो ठीक है? प्रिंस ने उसके पास बैठते हुए पूछा। तुम्हें याद है कल जब कुहू बिना लंच किए उठकर चली गई थी, तो वह एक लड़के से टकरा गई थी। फिर उन दोनों के बीच कहासुनी हो गई थी और हम लोग बीच में कूद गए थे। बाद में कुहू ने वहां से निकलकर पुलिस में उसकी शिकायत भी कर दी थी। लेकिन मुझे आज पता चला कि वह आदमी कौन था, अर्पित ने घबराते हुए कहा। कौन था? प्रिंस ने पूछा। सब लोग अर्पित के चेहरे को बिना पलकें झपकाए देखे जा रहे थे। वह मुकुल भलोटिया था। उसके पिता ईगल ग्रुप ऑफ कंपनीज के मालिक हैं और वह खुद ईगल ग्रुप का होने वाला सीईओ है, अर्पित ने कहा। ईगल ग्रुप, प्रतीक के मुंह से निकला। भाई, ईगल ग्रुप तो दिल्ली की दस सबसे बड़ी फर्मों में आता है। अरे यार, ये तो कुहू ने बड़ी मुसीबत मोल ले ली। जब प्रिंस ने उसे शांत करवा ही दिया था तो फिर उसे पुलिस में जाने की क्या जरूरत थी, गौरव ने कहा। प्रिंस ने उसे शांत करने की कोशिश करते हुए कहा, हाँ, लेकिन कुहू भी तो किसी बड़े परिवार की बेटी है। भाई, उसके पिता का अकाउंट अगर स्मार्ट सिटी बैंक में है तो वह भी तो पावरफुल है। भाई, उसके पापा की कोकिला ग्रुप ऑफ कंपनीज नाम की फर्म बहुत बड़ी है, लेकिन ईगल ग्रुप के आगे वो लोग कुछ भी नहीं है। और मैंने तो यह भी सुना है कि ईगल ग्रुप और कोकिला ग्रुप के बीच में कुछ प्रोजेक्ट्स पर पार्टनरशिप चल रही थी। ईगल ग्रुप ने कोकिला ग्रुप को कुछ काम दिलवाया हुआ था और अब उनके यहाँ से कुहू के पिता के पास एक लेटर आया है कि वे सारी पार्टनरशिप को खत्म कर रहे हैं और आगे से कोई भी काम नहीं करेंगे। यह सुनते ही कुहू के पापा सकते में आ गए और उन्हें हार्ट अटैक पड़ते पड़ते बचा है, अर्पित ने कहा। प्रिंस उसकी बात सुनकर सोच में पड़ गया था। अभी उसके लिए कुछ ना कुछ करना जरूरी था।
मारे गए भाई, मारे गए, गौरव अपने आप से बड़बड़ा रहा था। उसके बोलने के बीच में ही अर्पित का फोन बजने लगा। सब लोग उसके फोन की घंटी की आवाज सुनते ही शांत हो गए। आखिर किसका था वो फोन? कुहू की वजह से इन तीनों के ऊपर क्या संकट आने वाला था? और क्या प्रिंस कुहू और अपने दोस्तों को इस मुसीबत से बाहर निकाल पाएगा? जानने के लिए देखिए Prince The Millionaire का पार्ट नौ, पिंजरे में कुहू।